गाइच अगर मैं आपको इस तरीके का एक image फाइल देदू जो की mobile से click किया गया है और मैं आपको बोलूँ कि इसको एक minute में आपको text फाइल में convert करना है याण that means कि आप इसके एक एक text को आप copy paste कर सकते हैं, edit कर सकते हैं, वो भी Microsoft Word में तो अगर आपको नहीं पता कि कैसे करते हैं तो आप वीडियो पे बने रहें और बिलकुल 100% जन्यून तरीका आप लोग को Microsoft Word में करके बहुत ही आसानी से आप लोग को समझाने वाला हूँ किसी तरीके के भी document हो, jpg format में हो, easily आप उतको textable file में convert कर सकते हो, उसको copy कर सकते हो, cut कर सकते हो, edit कर सकते हो, सब कुछ possible है तो चलिए कैसे करते हैं आप लोग को बताते हैं दोस्तों, वीडियो में आगे बरने से पहले आपको एक tool के बारे में बताने वाले हैं, जिसका नाम है One Browser तो One Browser एक तरीके का browsing tool है, जिस तरीके से आप Google Chrome और Edge को यूज करते हैं उसी तरीके से आप One Browser का भी यूज कर सकते हैं इसमें आपको VPN भी ब्यूल्टिन मिलता है, आपको अलग से कोई भी VPN डाउलोड करने की जरूद नहीं है ब्राउजर में multiple accounts manage करना चाहते हैं, तो आप वह भी यहां पर कर सकते हैं साथ ही आप अपने account को किसी के साथ share भी कर सकते हैं तो यह सभी features से यहां पर दी गई है, तो आप इस tool को एक बार जरूर यूज किजिए अगर आप 2024 में आपने यूज नहीं किया है, तो आपको जरूर एक बार try करना चाहिए लिंक नीचे description में दिया गया है, तो आप वहां से download कर सकते हैं तो सबसे पहले guys आपको Microsoft Word open करने ना है, आप कोई भी Microsoft Word उज़ कर रहे हो, सब में सेमी तरीका है Microsoft Word open करने के बाद सबसे पहले guys आपको आ जाना है insert में, insert में आने के बाद आपको यहां पर picture पर click करना है और आपको यहाँ पर उस images को select करना है जहाँ पर आपकी images रखी हुई है जिसको आप text में convert करना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा एक book का मैंने अपने phone से एक picture लिया है और इसको मुझे editable file में convert करना है तो सबसे पहले मैंने इसमें add कर दिया add करने के बाद यहाँ पर आपको corrections पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आप आएगे तो picture correction option होगा तो इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पे sharpness, brightness और contrast दिया गया है तो आप इसके sharpness को 10% increase कर देता हूँ और brightness को मैं यहाँ पे 30% increase करता हूँ अगर यह clean नहीं होता है पूरा तो आप इसको increase कर सकते हैं 40% 50% और contrast को मैं 10% increase करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पेर इसकी image की quality है वो काफी better हो चुकी है और text अच्छे से visual हो पा रहा है ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि जो Microsoft Word में text recognition system दिया हुआ है वो अच्छे तरीके से Word को capture कर पाए इसलिए मैंने इसको clean कर चुका हूँ आप चाहें तो आप इसको crop करके भी ला सकते हैं लेकिन अगर आप इस तरीके से भी add करते हैं तो भी आपका perfectly work करेगा इतना करने के बाद guys आपको इसे save करना है save करने के बाद यहाँ पर save edge पर आपको click करना है और आप इसका कहीं भी एक location दे दे मैं इसको desktop पर देता हूँ और desktop पर मैं file का नाम यहाँ पर रख लेता हूँ trial trial document और यहाँ पर save as type पर आपको select करना है select करने के बाद आपको इसमे PDF को select करना है देख सकते हैं यहाँ पर PDF है तो आपको इस पर click करना है अब हमारा file save हो चुका है और देख सकते हैं अटमाटिक से यह browser में open हो चुका है तो इसलिए मैं इसे बंद कर लेता हूँ साथ ही आप Microsoft Word को भी बंद कर दे फिर से आपको एक बार Microsoft Word को open करना है Microsoft Word open करने के बाद blank document को select करें और इस तरीके से फिर से आपका open हो जाएगा उसके बाद अब क्या करना है आपको यहाँ पर view section में आना है view tab पर आपको click करना है view tab पर click करने के बाद आपको यहाँ पर outline का एक option मिलेगा उपर में तो आपको इस पर click करना है outline पर click करेंगे तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको store document का ओप्षन enable हो जाएगा तो आपको इस पर क्लिक करना है store document पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फिर से दो ओप्षन यहाँ पर खुल के आएंगे create और insert तो आपको insert पर क्लिक करना है, ध्यान रहे आपको insert पर क्लिक करना है, तो insert पर क्लिक करके और अभी जो आपने file PDF सेव किया था, उसको आपको सिलेक करना है, तो मैंने उसको desktop पर सेव किया था, तो चलिए मैं ये trial document था, मैं इसको सिलेक करने के बाद यहां पर आपको option आएगा, okay, cancel, help, तो और no to all, तो आपको यहां पर yes to all पर आपको क्लिक करना है, yes to all पर जैसे ही क्लिक करेंगे, तो आपके document जो भी jpg था आपका, जिसको आपने PDF में convert किया था, जो भी text उसमें available होगा, यहां पर आपका automatic से, वो सारा text यहां पर convert होकर आजाएगा, और यहां पर इस तरीके से आ अब इसमें जो भी आप change करना चाहे, या फिर इसमें cut copy paste करना चाहे, तो आप कर सकते हैं, मान लीजे कि अगर आपका box आपको एक document देता है, और आपको बोलता है कि इसे एक एक करके type करना है, तो आप एक एक करके type ना करके आप यह तरीका आपना सकते हैं, और काफी ज्या कमेंट करके जरूर बता हैं कि यह वीडियो आप लोगों के लिए helpful था या फिर नहीं